Hi everyone, welcome to Navneet IAS Academy. So हम यहाँ पे जो है class 8 की जो NCERT है geography की उसे कवर कर रहे हैं एंड इस बुक का नेम है the resources and the development. तो इसमें हम जो है ना डिफरेंट रिसोर्सेज के बारे में ही पढ़ेंगे। रिसोर्सेज जो है आपका मेनली uh, जो मेंस पर्सपेक्टिव है ना, राइट, मेंस पर्सपेक्टिव से जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टॉपिक। तो ऐसा नहीं है कि ओनली मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, बट मेंस का जो आपका रिसोर्सेज वाला टॉपिक है ना वो यहाँ से जो है इजीली कवर हो जाएगा, राइट। ये जो है उसका बेस जो है वो अच्छे से यहाँ पे कवर कर देगा, राइट। तो ये तो चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। तो इसका जो है ना सेकंड चैप्टर हमने यहाँ पे स्टार्ट किया था। ये जो चैप्टर है थोड़ा सा लेंथी है, that is why जो है इसे मैंने टू थ्री पार्ट्स में कवर किया है। एंड इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो मैं ऑलरेडी कंप्लीट कर चुकी हूँ, जिसमें हमने जो है ना लैंड रिसोर्स के बारे में जो है बात की थी, राइट। लैंड रिसोर्स जो है इसे हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, किस तरह से हम जो है इसे संभाल के रख सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पे कवर की थी अपने पार्ट वन में। तो आज जो है ना इसी चैप्टर को ही हम यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे, चैप्टर नंबर टू को। इसका पार्ट टू जो है वो आज हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं, जिसमें हम जो है ना soil resources जो है उसके बारे में जो है कवर करेंगे, राइट। तो क्या क्या यहाँ पे डर है कि जिसकी वजह से जो सॉइल इरोजन वगैरह होता है या फिर लॉस हो सकता है सॉइल का, या फिर किस तरह से हम जो है ना कौन कौन सी टेक्निक्स का यूज़ करके हम जो है ना इन प्रॉब्लम से बच सकते हैं, सॉइल को बचा सकते हैं, तो वो चीज़ें जो है वो आज हम यहाँ पे इस पर्टिकुलर वीडियो में कवर करेंगे। एंड ये जो है मेरे Telegram Channel का लिंक है एंड इस पे आपको जो है डेली न्यूज़ आर्टिकल स्टोरी जो है the Hindu and Indian Express के उसकी इंफॉर्मेशन मिलेगी। लिंक इसका जो है वो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे चुकी हूँ, डायरेक्टली वहां पे क्लिक करके आप इसे फॉलो कर सकते हो। So let's continue with the chapter number two and इसमें हम जो है लैंड के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आज हम यहाँ पे सॉइल के बारे में कवर करेंगे, राइट। तो एक्चुअल में सॉइल होती क्या है? जो धरती होती है ना, धरती का जो ऊपर वाला पार्ट होता है, जो थिन लेयर होती है, ग्रेनी सब्सटेंस जो होता है ना उसका मीन जो खुरदरा सा जो होता है, जो कि अर्थ की सरफेस को कवर करता है, उसे हम जो है ना सॉइल बोलते हैं। तो ये जो है लैंड के साथ काफ़ी क्लोजली लिंक्ड होता है, जो सॉइल है वो लैंड के साथ काफ़ी अच्छे से अच्छा रिलेशन होता है इसका। एंड जो लैंड फॉर्म्स होती है ना, कि लैंड फॉर्म की टाइप किस तरह की है, मीन जो प्लेन है लैंड फॉर्म यहाँ पे या फिर पहाड़ी वाली है, तो वो ये चीज़ें यहाँ पे जो है लैंड फॉर्म वो ये डिटरमाइन करती है कि जो सॉइल की टाइप जो है ना वो किस तरह की है, मीन खेती करने के लिए वो सॉइल अच्छी है या नहीं है। तो वो ये जो टाइप है ना सॉइल की, वो लैंड फॉर्म जो है ना वो डिटरमाइन करती है कि लैंड फॉर्म किस तरह की है वहाँ पे। ओके, तो एक तो ये फैक्टर हो गया आपका जो डिटरमाइन करता है कि सॉइल किस टाइप की है।
सो, जो सॉइल है वो बनती किस तरह से है, कौन कौन सी चीज़ें जो है ना वो मिलके यहाँ पे सॉइल बनाती हैं। तो ऑब्वियसली कुछ ऑर्गेनिक मैटर होते हैं यहाँ पे, राइट, वो भी यहाँ पे सॉइल बनाते हैं। एंड मिनरल्स जो होते हैं यहाँ पे, एंड इवन कुछ वेदर रॉक्स होती हैं, राइट, जो कि कहीं किसी चीज़ों से जो बह के हवा के थ्रू, राइट, या फिर जो है पानी के थ्रू जो बह के जो रॉक्स हैं ना वो यहाँ पे इकट्ठी हो गई हैं। तो ये जो ऑर्गेनिक मैटर हो गया, मिनरल्स हो गए एंड वेदर रॉक्स जो होते हैं ना ये अर्थ के ऊपर पाए जाते हैं। तो ये सारी चीज़ों से मिलके ही जो है ना हमारी सॉइल बन, बनती है, जिसके थ्रू जो है ना हमारी जो सॉइल है वो उपजाऊ बनती है खेती के लिए, राइट। अगर ये सारी चीज़ें जो है ना एक परफेक्ट मिक्सचर जो है उसका अवेलेबल है इन सभी चीज़ों का, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो सॉइल है वो फर्टाइल है। Okay, so the right mix of minerals and the organic matter make the soil fertile. अगर इसका राइट मिक्सचर वहाँ पे अवेलेबल है इन चीज़ों का, तो हम बोल सकते हैं कि जो सॉइल है वो यहाँ पे खेती के लिए काफ़ी अच्छी है। So this happens through the process of weathering. Mean जो वेदरिंग आपको पता ही है कि वेदरिंग क्या होती है, कि कुछ ऊपर वाली जो रॉक्स होती हैं ना वो ब्रेकअप हो जाती हैं ना, वहाँ से जो है किसी जगह से बह के जब एक जगह पे आके डिकम्पोज हो जाती हैं तो उसे हम वेदरिंग बोल सकते हैं। वेदरिंग क्या है, यहाँ पे डेफिनेशन भी दे रखी है। The breaking up and the decay of the exposed rocks में टूट के बह के हवा के थ्रू पानी के थ्रू जो है बह के वो एक जगह पे आके डिकम्पोज हो गई हैं, right, by the temperature changes या फिर इसके थ्रू भी हो सकता है, वेदरिंग हो सकती है, frost action, plants and animals या फिर ह्यूमन की एक्टिविटी के थ्रू भी जो है ना ऊपर वाली जो लेयर है या फिर कोई भी रॉक्स हैं वो बह के एक जगह से दूसरी जगह पे पहुँच जाती हैं। ओके, तो ये सारी चीज़ें एक जगह पे जब इकट्ठी हो जाती हैं, ऑर्गेनिक मैटर, मिनरल्स या फिर वेदर रॉक्स, तो ये सारी चीज़ें जो है ना एक परफेक्ट मिक्सचर बनाती है for making the soil fertile, right. तो ये यहाँ पे जो है बताया हुआ है कि सॉइल जो है ना वो किस तरह से बनती है, मीन कौन कौन से जो है आपको वहाँ पे चीज़ें देखने को मिलेंगी सॉइल के नीचे, धरती के नीचे। एक तो ये आपका पेरेंट रॉक होता है, मीन जो है ना वहाँ की एक्चुअल में जो रॉक है वो किस तरह की है किसी पर्टिकुलर एरिया की, उसके ऊपर फिर जो है ना यहाँ पे जो वेदर्ड रॉक मटेरियल होता है वो आके इकट्ठा हो जाता है। फिर सब सॉइल यहाँ पे आ जाती है जिसमें सैंड, सिल्ट एंड क्ले आपको देखने को मिलती है। एंड ये फिर जो है ना आपका टॉप वाली जो लेयर होती है, this is the top soil जिसमें ह्यूमस एंड वेजिटेशन आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये सारा जो है ना यहाँ पे ये सॉइल का ही पार्ट है। ओके, तो ये सारी जो चीज़ें यहाँ पे जो है ना एक प्रॉपर मिक्सचर इन चीज़ों का, वेदर रॉक मटेरियल का, सैंड, सिल्ट एंड क्ले का, राइट, एंड ह्यूमस जो है यहाँ पे अवेलेबल है। तो ये सारी चीज़ें मिलके यहाँ पे जो है ना आपकी सॉइल की टाइप बनाती है कि सॉइल किस तरह की है, मीन्स जो है वो खेती के लिए अच्छी है या नहीं है। ओके, तो ये हो गया आपका पेरेंट रॉक, में आपकी जो धरती होगी उसके ऊपर जो है ना आपका ये सारी जो चीज़ें हैं ये मिलके आपके क्या बनाती हैं, ये सॉइल बनाती हैं। जैसे कि वेदर रॉक मटेरियल इकट्ठा हो गया, दूसरा यहाँ पे जो है ये सब सॉइल होगी जिसमें आपको सैंड, सिल्ट एंड क्ले देखने को मिलेगी। थर्ड नंबर पे आपका जो है ह्यूमस आ जाता है आपके वहाँ पे टेम्परेचर के अकॉर्डिंग। टेम्परेचर जो है ना वो भी ये चीज़ एक तरह से जो सॉइल है ना वो टेम्परेचर के ऊपर भी डिपेंड होती है कि वहाँ की जो सॉइल है वो किस तरह की होगी, राइट। तो ह्यूमस एंड वेजिटेशन जो है वो आपकी टॉप लेयर में आ जाती है सॉइल की। सो, अब जो soil formation है उसमें जो है कौन-कौन से फैक्टर्स जो होते हैं ना वो जिम्मेवार होते हैं, वो देखेंगे कि किन फैक्टर्स के थ्रू यहाँ पे सॉइल की formation होती है। So the major factor of the soil formation are the nature of the parent rock. Actual में जो पेरेंट रॉक होता है ना ये वाला, राइट, एक्चुअल में जो है ना मेजर फैक्टर यही होता है कि सॉइल किस टाइप की होगी। जो पेरेंट रॉक होता है ना वो मेन जो है एक तरह से मेजर फैक्टर है ये डिटरमाइन करने के लिए कि जो सॉइल है वो किस तरह की होती है। एंड उसके बाद में जो क्लाइमेटिक फैक्टर्स होते हैं, मीन क्लाइमेट वहाँ का किस तरह का है। हार्श क्लाइमेट होगा तो ऑब्वियसली वहाँ की जो सॉइल है वो उपजाऊ नहीं होगी, राइट। तो जो अगर वहाँ का जो क्लाइमेट है वो थोड़ा सा ठीक है, नॉर्मल है, तो वहाँ की जो सॉइल है वो फर्टाइल हो सकती है, राइट। तो ये दो चीज़ें हैं, पेरेंट रॉक हो गए एंड क्लाइमेटिक फैक्टर्स जो होते हैं ना, ये जो है एक तरह से मेजर फैक्टर्स हम बोल सकते हैं इन द soil formation. तो उसके अलावा कुछ और भी फैक्टर्स होते हैं। एक तो टोपोग्राफी हो गई। टोपोग्राफी मीन जो लैंड है आपकी वो किस टाइप की है, मीन जो प्लेन लैंड है या फिर उबड़ खाबड़ वाली जो लैंड है यहाँ पे, या फिर हीली एरिया है, तो ये चीज़ भी यहाँ पे एक तरह से मेजर फैक्टर है in the soil formation. Then उसके बाद में ऑर्गेनिक मटेरियल तो ऑब्वियसली हम पढ़ ही चुके हैं। उसके बाद कि जो है ना कितना टाइम यहाँ पे अभी हुआ है इन सभी चीज़ों को, इस मिक्सचर को बने हुए, या फिर soil formation होते हुए यहाँ पे कितना टाइम हो चुका है। टाइम जो होता है ना वो भी एक मेजर फैक्टर होता है in the soil formation, in the composition of soil formation. तो ये सभी चीज़ें जो है ना वो प्लेस टू प्लेस डिफरेंट होती हैं। किसी जगह पे आपको ऑर्गेनिक मटेरियल अच्छा नहीं मिलेगा, किसी जगह पे वहाँ पे क्लाइमेटिक फैक्टर्स अच्छे नहीं हैं, हार्श क्लाइमेट है, किसी जगह पे टोपोग्राफी अच्छी नहीं है। तो जिस जगह पे ये सभी चीज़ें जो है आपको प्रॉपर मात्रा में मिल जाएंगी, प्रॉपर मिक्सचर यहाँ पे जिस जगह पे अवेलेबल होगा वहाँ की जो सॉइल है वो काफ़ी अच्छी होती है, राइट। सो ये डायग्राम के थ्रू भी यहाँ पे बताने की कोशिश की हुई है जो फैक्टर्स जो हैं soil formation को जो अफेक्ट करते हैं, एनसीईआरटी से ही जो है ये आपका डायग्राम लिया गया है। एक तो आपका पेरेंट रॉक है, ओके, सबसे मेजर फैक्टर जो है ना soil formation में वो पेरेंट रॉक होता है। एंड ये जो पेरेंट रॉक है ना वो ये डिटरमाइन करता है कि सॉइल का कलर किस तरह का होगा, उसका टेक्सचर किस तरह का होगा, उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज किस तरह की होगी, मिनरल्स उसमें किस तरह के होंगे, कंटेंट किस तरह का होगा एंड परमिबिलिटी किस तरह की होगी, ओके। उसके बाद में जो रिलीफ है, ओके, रिलीफ जो होता है मीन एक तरह से जो धरती है वो किस तरह की, मीन हाई एल्टीट्यूड पे लोकेटेड है वो लैंड, या फिर जो है ना स्लोप पे है, जैसे कि ये इस तरह से ये स्लोप होती है, स्लोप पे लोकेटेड है, they determine the accumulation of the soil.
दूसरा हो गया आपका रिलीफ, तीसरा हो गया आपका क्लाइमेट। क्लाइमेट भी जो है एक फैक्टर है। क्लाइमेट जो है टेम्परेचर आ जाता है इसमें, रेनफॉल कितनी होती है वहाँ पे, एंड वेदरिंग कितना ज़्यादा होता है वहाँ पे। वेदरिंग मीन जो है ना, जो सॉइल है वो ऊपर से कितनी ज़्यादा बहती है एक जगह से दूसरी जगह पे, एंड ह्यूमस कितना है वहाँ पे। देन उसके बाद में आपका flora fauna and micro organism हो गए। तो ये भी जो है ना ह्यूमस के फॉर्मेशन के रेट जो होता है ना उसे अफेक्ट करते हैं flora fauna and micro organism. तीसरा यहाँ नेक्स्ट यहाँ पे सॉरी हो गया टाइम आपका, राइट। ये जो टाइम है ना वो सॉइल प्रोफाइल की थिकनेस को डिटरमाइन करता है कि कितना टाइम यहाँ पे सॉइल को बने हुए हो गया है। तो ये फैक्टर्स हैं आपको यहाँ पे याद रखने हैं। पेरेंट रॉक, रिलीफ हो गया, flora fauna and micro organism, climate and time, right. So अब जो हमारी सॉइल है वो डिग्रेड होती जा रही है। हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारे हम सॉइल को काफ़ी गलत तरीके से यूज़ कर रहे हैं, तो हम हमारे ही कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ है जिसकी वजह से जो सॉइल है वो डिग्रेड होती जा रही है एंड उसे हम जो है ना कंजर्व किस तरह से कर सकते हैं। तो वही चीज़ें यहाँ पे बताने की, की कोशिश की हुई है। सॉइल इरोजन एंड जो डिप्लेशन है, राइट, सॉइल इरोड होती जा रही है यहाँ पे, या फिर जो डिप्लीशन है ये जो है ना मेजर थ्रेट है to the soil as a resource, right. Soil जो है ना वो एक एक रिसोर्स है, राइट, जिसे हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, बट हो सकता है ये फ्यूचर में ख़त्म हो जाए। यस, ये ऑब्वियसली ख़त्म हो सकता है, ओके। तो ये जो है ना एज ए रिसोर्स जो है ये मेजर थ्रेट है to the soil, soil erosion and the depletion. दोनों ही obviously human and natural factors जो है ना वो यहाँ पे can lead to the degradation of the soils. तो कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से यहाँ पे सॉइल जो है डिग्रेड होती जा रही है? एक तो हो गया डिफॉरेस्टेशन, ये तो ह्यूमन एक्टिविटी है, पेड़ काटते जा रहे हैं। ओवर ग्रेजिंग, एक ही जगह पे यहाँ पे जो है लगातार भेड़ बकरियां जो है ना वो चरती जा रही हैं, तो वो भी हम बोल सकते हैं कि ओवर ग्रेजिंग हो रहा है। ऊपर वाला जो घास है वो तो खा लिया जाता है यहाँ पे, राइट, कैटल्स के द्वारा, तो नीचे जस्ट यहाँ पे मिट्टी बचती है, ओके। तो उस उस ग्रा, उस जो ग्रास जो होती है ना उसके थ्रू ही जो वो मिट्टी है ना वो एक जगह पे टिकी रहती है, चाहे यहाँ पे जितना मर्जी पानी आ जाए वो जो मिट्टी है ना वो वहाँ से बहती नहीं है, इरोड नहीं होती है। जब यहाँ पे जो ग्रास ही सारी खा ली गई है, उसकी जड़ें जो है ना वो सारी खा ली गई हैं, तो अब जस्ट मिट्टी ही बची है। जब यहाँ पे पानी आएगा तो जो सॉइल है वहाँ से इरोड हो जाएगी। सिमिलर चीज़ यहाँ पे डिफॉरेस्टेशन में भी होती है, जैसे कि आप जो है लकड़ी को काटते जा रहे हैं, पेड़ों को काटते जा रहे हैं, तो उसकी जड़ों के थ्रू ही जो मिट्टी है ना वो एक जगह पे टिकी रहती है, ओके। जब यहाँ पे पेड़ ही काट दिए जाएंगे तो जब कभी भी यहाँ पे रेनफॉल होगा या कुछ भी फ्लड वगैरह आएगा तो जो मिट्टी है ना वो वहाँ से इरोड हो जाती है, तो उस पर्टिकुलर एरिया में जो सॉइल है वो डिग्रेड हो जाती है, वहाँ के मिनरल्स वगैरह हर एक चीज़ जो है ना वो ख़त्म हो जाती है। तीसरा हो सकता है कि हम यहाँ पे पेस्टिसाइड्स एंड जो केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं उसका ओवर यूज़ कर रहे हैं। देन उसके बाद में रेन वॉश हो गया, लैंडस्लाइड्स कभी कभी हो जाती तभी मिट्टी जो है इरोड हो जाती है, फ्लड्स यहाँ पे आ जाते तभी यहाँ पे मिट्टी इरोड हो जाती है। ये हो गया आपके नेचुरल फैक्टर्स, राइट।
तो आप जो है ना सॉइल को हम कंजर्व किस तरह से कर सकते हैं, कुछ मेथड्स यहाँ पे बताने की कोशिश की हुई है। उससे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं कि इंडिया में जो है ना आ, किस तरह की सॉइल हमें देखने को मिलती है। एल्यूवियल होती है, ब्लैक हो गई, रेड हो गई, लेटराइट, डेजर्टिक एंड कुछ माउंटेन सॉइल जो है वो हमें यहाँ पे ये टाइप्स होती हैं सॉइल की जो हमें देखने को मिलती हैं। तो ये कलर के अकॉर्डिंग है, राइट, कलर हो गया एंड कॉम्पोजिशन के अकॉर्डिंग जो है ना यहाँ पे ये सारी सॉइल की टाइप्स होती हैं। तो इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, डोंट वरी। ये सभी सॉइल्स जो है, एल्यूवियल कौन सी सॉइल होती है, ब्लैक, रेड, हर एक चीज़ के बारे में हम जो है ना डिटेल वे में आने वाली बुक्स में कवर करेंगे। तो अभी के लिए देख लेते हैं कि सॉइल कंजर्वेशन के कुछ मेथड्स कौन-कौन से हो सकते हैं। पहला तो हो सकता है यहाँ पे मल्चिंग, राइट। इसमें क्या होता है कि जैसे कि दो प्लांट्स यहाँ पे उगाए हुए हैं, जैसे कि ये प्लांट्स हैं ये उगाए हुए हैं, तो बीच वाली जो जगह है ना यहाँ पे खाली पड़ी हुई है, ओके। तो ये जगह खाली पड़ी हुई है, जब कभी बारिश वगैरह आएगी तो यहाँ पे जो मिट्टी है ना वो बह सकती है। तो उसे जो है बहने के लिए, बचने के लिए यहाँ पे जो है ना स्ट्रॉ जो होती है वो बिछा दी जाती है इस जगह पे, खाली जगह पे, सो डैट की सॉइल का मॉइस्चर जो है ना वो वहाँ पे रिटेन रहे, राइट। एक तरह से तो हम इस तरह से कंजर्व कर सकते हैं। दूसरा हो गया आपके कॉन्टोर बैरियर्स। इसमें क्या होता है कि stones, grass, soil are used to build the barriers along the contours. Similarly एक यहाँ पे ये लाइन हो गई, यहाँ पे भी जो है एक तरह से आपके जो है खेती की हुई है, एक ये लाइन हो गई, यहाँ पे भी खेती की हुई है। एंड इस जगह पे ये जो होते हैं ना, एक जो एक तरह से कॉन्टोर यहाँ पे बना दिए जाते हैं स्टोन्स के थ्रू, या फिर जो है ना एक तरह से ग्रास के थ्रू या फिर सॉइल के थ्रू जो है ना यहाँ पे बाँध जैसा होता है ना वो बना दिए जाते हैं, सो डैट की यहाँ पे जो पानी है ना वो इस खेत में ना आए एंड जो मिनरल्स हैं यहाँ पे वो ख़त्म ना हो, ओके। जैसे कि ये यहाँ पे बनाए, यहाँ पे खेती की हुई है, यहाँ पे आपके प्लांट्स हैं, तो इसके जो किनारे होंगे ना, किनारों पे यहाँ पे जो है ना बोल्डर्स वगैरह लगा दिए जाते हैं, बैरियर्स बना दिए जाते हैं, सो डैट की जो है ना इस खेत में पानी ना आए, एक बैरियर जो होते हैं वो यहाँ पे बना दिए जाते हैं। एंड इसके बीच में, इसके पास यहाँ पे जो है ना ये जो बैरियर यहाँ पे बनाए जाते हैं दो खेतों के बीच में, तो यहाँ पे एक ट्रेंच जो होता है ना, एक खड्डा जो होता है वो भी बना दिया जाता है। अगर एक्स्ट्रा पानी यहाँ पे आता है बारिश के थ्रू तो उस ट्रेंच में जो पानी है वो इकट्ठा हो जाएगा, नहीं फिर इन खेतों में जो है ना पानी वहाँ पे कम जाएगा, धीरे धीरे करके सीप होगा, इकट्ठा नहीं जाएगा। अगर इकट्ठा जाएगा तो वहां से जो है ना जो मिनरल्स वगैरह है मिट्टी के वो खत्म हो जाएंगे, मिट्टी जो है वो इरोड हो जाएगी, ओके। तो ये होता है काउंटर बैरियर्स। पहले तो यहाँ पे बैरियर्स बना दिए जाते हैं किनारों पे एंड फिर बीच में एक ट्रेंच भी बना दिया जाता है, अगर, अगर कभी भी यहाँ पे पानी आए तो उस ट्रेंच में पानी जो है वो इकट्ठा हो जाए, सो डैट की जो खेत है वहां पे पानी ना जाए, ओके।
तो तीसरा हो गया आपके रॉक डैम बना दिए जाते हैं। ऑब्वियसली जैसे कि कोई नहर यहाँ पे बह रही है, ओके, यहाँ पे नहर है वो बह रही है, तो इसका पानी रोकने के लिए ना यहाँ पे काफ़ी बड़े बड़े जो पत्थर हैं वो बीच में लगा दिए जाते हैं। डैम जो होता है पानी को रोकने के लिए, rocks are piled up to slow down the flow of water so that कि जो फ्लो है ना पानी का वो थोड़ा सा कम हो जाए। ओके, जिसके थ्रू जो सॉइल लॉस होता है ना, राइट, जो काफ़ी तेज बहाव होता है ना उसके थ्रू सॉइल लॉस होता है। तो यहाँ पे जो है ना पत्थर रॉक्स जो होते हैं वो एक तरह से बीच में फेंक दिए जाते हैं रिवर के बीच में, सो that की जो सॉइल है वो लॉस ना हो। देन उसके बाद में जो है माउंटेनियस एरियाज जो है वहाँ पे टेरेस फार्मिंग भी की जाती है। ब्रॉड फ्लैट स्टेप्स जो होते हैं या फिर टेरेसेस जो है ना वो यहाँ पे स्टीप स्लोप्स जो होते हैं, जैसे कि ये ये पहाड़ हो गए, तो यहाँ पे जो है ना इस तरह के, इस तरह से जो है ना खेती की जाती है स्टेप्स बना के। अगर हम यहाँ इस तरह से धीरे सीधे सीधे यहाँ पे खेती कर देंगे तो अगर कभी यहाँ पे पानी आया तो यहाँ की जो मिट्टी है ना वो तो सीधे ही इरोड हो जाएगी। तो अगर हम टेरेस फार्मिंग के थ्रू यहाँ पे खेती करते हैं तो यहाँ पे पानी आता भी है तो पानी यहाँ पे रुक जाएगा। ओके, मिट्टी जो है ना वो यहाँ से एकदम से सीधी यहाँ पे नहीं बहेगी। अगर जो उसका बेस जो है वो सीधा यहाँ पे ऐसे स्लोप में ही रहेगा तो मिट्टी जो है ना वो जल्दी बह जाएगी। अगर हम इस टेरेस बना के फार्मिंग करेंगे तो पानी अगर यहाँ पे, यहाँ से ऊपर से आता भी है तो वो यहाँ पे आके जो है ना रुक जाएगा स्टेप के ऊपर। ओके, जिसके थ्रू जो है ना सरफेस रन ऑफ जो होता है या फिर सॉइल इरोजन जो होता है ना वो रिड्यूस हो जाता है टेरेस फार्मिंग के थ्रू। देन उसके बाद में इंटरक्रॉपिंग हो गई। तो जो जैसे कि खेती की हुई है एक खेत में तो यहाँ पे रोज बनाई हुई है। ओके, तो यहाँ पे जो है ना रोज बनाई हुई है, तो इसमें क्या होता है कि डिफरेंट एक तरह से हर रो में यहाँ पे अलग खेती की, सपोज यहाँ पे आलू की खेती की हुई है, यहाँ पे गोभी जो है वो यहाँ पे उगाई हुई है, राइट। तो इस तरह से ऑल्टरनेटिव रोज में जो है डिफरेंट क्रॉप्स यहाँ पे उगाई जाती हैं at the different time to protect the soil from the rain wash, so that कि यहाँ पे जो कोई भी एरिया है ना आ, खेत का वो खाली ना रहे। अगर खाली रहेगा तो वहाँ पे अगर रेन वॉश होती है तो वहाँ से जो मिट्टी है वो बह जाएगी, राइट। तो इसी की वजह से जैसे कि आलू जो है यहाँ पे, यहाँ पे जो है वो उगाए हुए हैं, तो ये वाला जो एरिया था वो खाली था, तो यहाँ पे उन्होंने गोभी उगा दी। ओके, इस तरह से एग्जाम्पल यहाँ पे दे रही हूँ आपको कि जो रेन वॉश के थ्रू जो मिट्टी है ना वो यहाँ पे ना बहे, डेट इज वाई जो है ना वो डिफरेंट क्रॉप्स को यहाँ पे उगा देते हैं, राइट। सो काउंटर प्लोइंग हो गई। Plowing parallel to the contours of the hill slope to form a natural barrier for water to flow down to the slope. Similarly ऐसे ही होता है जैसे कि टेरेस फार्मिंग होता है, वैसे ही ये चीज़ होती है कि जो स्लोप के ऊपर जो है ना थोड़े से काउंटर्स होते हैं, जैसे कि ये हो गया, तो इस तरह से इसके पीछे की तरफ भी जो है ना यहाँ पे काउंटर्स जो होते हैं वो यहाँ पे बना दिए जाते हैं। जैसे कि स्टेप्स होते हैं यहाँ पे, ये स्टेप्स जो है वो इकट्ठे होते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं, बट ये जो है एक दूसरे के साथ नहीं जुड़े होते हैं। तो काउंटर जैसे जो होते हैं वो बना दिए जाते हैं। ये भी एक तरह के स्टेप के टाइप के ही होते हैं, राइट। देन उसके बाद में शेल्टर बेल्ट्स बना दी जाती हैं in the coastal and the dry regions. जो ट्रीज की जो रोज हैं ना वो यहाँ पे उगा दी जाती हैं सो that की विंड मूवमेंट जो है ना वो थोड़ी सी कम हो, क्योंकि विंड के थ्रू भी सॉइल जो है वो इरोड होती है। तो दैट इज़ वाई जो है ना यहाँ पे किनारों पे, खेत के किनारों पे जो है ना वो पेड़ उगा दिए जाते हैं, बेल्ट जो है ना एक शेल्टर बेल्ट वो उगा दी जाती है। तो ये आप पिक्चर देख सकते हो, this is the terrace farming. आप देख सकते हो यहाँ पे टेरेसेस बनाए हुए हैं सो डैट की जो मिट्टी है वो स्लोप के थ्रू एकदम से नीचे ना आ जाए, राइट। तो ये हो गया आपके काउंटर प्लोइंग हो गए। ये भी ऐसे होते हैं जैसे कि टेरेस फार्मिंग होती है, सिमिलरली वैसे ही होते हैं। ये शेल्टर बेल्ट हो गया एंड ये मल्चिंग हो गई। यहाँ पे आप देख सकते हो ये बीच में इन्होंने ये एक तरह से घास फूस जो है वो बिछा दिया है सो डेट की मॉइस्चर जो है सॉइल का वो ख़त्म ना हो। यहाँ पे भी खेती की हुई, यहाँ पे भी खेती की हुई है, बट ये जो फ्री वाला एरिया है वहाँ पे इन्होंने ये वाला घास फूस जो है वो बिछा दिया है, राइट। तो इसके अलावा यहाँ पे थोड़ा सा ना इन्होंने एक केस स्टडी दी थी लैंडस्लाइड्स की। लैंडस्लाइड होते क्या हैं वो बताने की कोशिश की हुई है। ऑब्वियसली पहाड़ से जो एक तरह से रॉक डेब्रिस जो है ना वो यहाँ पे गिरते हैं, उसकी मास मूवमेंट जब होती है इकट्ठे गिरते हैं तो उसे लैंडस्लाइड बोला जाता है। जब कभी अर्थक्वेक्स आते हैं, फ्लड्स आते हैं या फिर वोल्केनोज आते हैं तो तब हम बोल सकते हैं कि लैंडस्लाइड हो सकता है। एंड या फिर काफ़ी लंबे समय से रेनफॉल हो रही है उसकी वजह से भी जो है लैंडस्लाइड्स यहाँ पे हो सकते हैं। बड़े बड़े जो पत्थर बोल्डर्स हैं वो ऊपर से पहाड़ी से गिरते हैं। एंड कभी कभी तो ऐसा भी हो सकता है कि गिर के जो है साथ में जो रिवर बह रही होती है उसका जो फ्लो है वो ही यहाँ पे बंद कर देते हैं, राइट। तो जिसकी वजह से हो सकता है कि उस रिवर के आसपास जो लोग रहते हों तो वहाँ पे पानी इकट्ठा हो जाए। जब रिवर ब्लॉक हो जाती है तो पानी जो है ना फिर वो साथ के विलेजेस में जाना जो है वो स्टार्ट हो जाता है। तो वहाँ पे भी जो हम बोल सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती है। ओके, सो केस स्टडी यहाँ पे दे रखी है। एक काफ़ी बड़ा लैंडस्लाइड वो बोलते हैं कि पांगी विलेज जो है ना किन्नौर डिस्ट्रिक्ट का, हिमाचल प्रदेश में, वहाँ पे मैसिव लैंडस्लाइड हुआ था एंड डैमेज्ड और 200 metre stretch of the old Hindustan Tibet road. तो 200 मीटर जो सड़क है ना हिंदुस्तान तिब्बत रोड जो है नेशनल हाईवे 22, उसे जो है डैमेज कर दिया था। एंड इवन पांगी विलेज में काफ़ी बड़ा जो है एक ब्लास्ट भी हुआ था इसकी वजह से। एंड uh, क्या था, जो वीक जोन था ना स्लोप का, वो यहाँ पे टूट गया था उस ब्लास्ट के थ्रू, जिसकी वजह से जो है रोड एंड जो नियर बाय विलेजेस है ना उन्हें काफ़ी ज़्यादा डैमेज भी पहुंचा था। एंड uh, एक तरह से फिर पांगी विलेज को टोटली कहते हैं कि वैकेट करवा दिया गया था सो डैट कि कोई लोग जो है ना किसी की डेथ वहाँ पे ना हो, any possible loss of the life, right. तो मिटिगेशन क्या हो सकता है, मिटिगेशन मैकेनिज्म क्या हो सकता है, लैंडस्लाइड से हम किस तरह से बच सकते हैं? तो ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा साइंटिफिक टेक्निक्स में हमें जो है एडवांसमेंट अभी देखने को मिल चुकी है, जिसकी वजह से हम जो है ना ये समझ सकते हैं कि किस फैक्टर्स की वजह से यहाँ पे लैंडस्लाइड हो सकता है एंड उन फैक्टर्स को हम किस तरह से मैनेज कर सकते हैं। तो कुछ टेक्निक्स हैं यहाँ पे, hazard mapping to locate areas prone to the landslides. तो उन टेक्निक्स को यूज़ करके हम ये मैपिंग कर सकते हैं कि कौन से एरियाज में जो है ना यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि लैंडस्लाइड्स हो सकती हैं जब कभी भी अर्थक्वेक आए यहाँ पे। तो इस तरह से हम ये बोल सकते हैं कि वहाँ पे लोगों को जो है ना बिल्डिंग्स बनाने से हम रोक सकते हैं, right. Hence such areas can be avoided for building settlements. And या तो फिर जो पहाड़ी होती है ना, जैसे कि पहाड़ी हुई है, बनी हुई है ना, उसके आसपास यहाँ पे जो है ना वॉल्स जो होती हैं, इस तरह से जो वॉल्स होती हैं ना, जो एक तरह से सीमेंट वाली, जिसे हम जो है स्ट्रेच वॉल बोल सकते हैं, वो यहाँ पे बना दी जाती है। या फिर रिटेंशन वॉल जो है वो हम यहाँ पे बना सकते हैं, सो डैट कि जो है वो मिट्टी वहाँ से ना गिरे, वहाँ से जो है ना पत्थर ना गिरे, बोल्डर्स ना गिरे। या फिर जो है ना उसके आसपास यहाँ पे हम वेजिटेशन कवर भी बना सकते हैं to arrest the landslide, landslide से बचने के लिए। तो ये तीन तरीके यहाँ पे हो सकते हैं। एक तो हम जो है पहले ही ये देख लें कि लैंडस्लाइड में, लैंडस्लाइड कौन से एरियाज में आ सकती है, तो वहाँ पे हम बिल्डिंग्स ना बनवाने दें। दूसरा रिटेंशन वॉल हम यहाँ पे बना सकते हैं पहाड़ी के आसपास, या फिर हम जो वेजिटेशन कवर भी लगा सकते हैं जिसके थ्रू जो है ना उसकी जड़ों के थ्रू जो मिट्टी है वो पकड़ के रखते हैं, जो वेजिटेशन होती है, तो फिर लैंडस्लाइड की यहाँ पे कम होगी, right. So will continue with the same chapter in our next video and जो दूसरे यहाँ पे जो है ना आपके रिसोर्सेज उनके बारे में हम यहाँ पे कवर करेंगे। एंड uh, अगर आपको मेरा कोर्स पसंद आया तो इसे शेयर करना ना भूलें। Thank you so much, have a nice day, bye bye.